Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H। दोस्तों, सक्षमता परीक्षा का एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है और इसका रिजल्ट को लेकर के दोस्तों, और जो सक्षमता परीक्षा में आवेदन आए थे और सक्षमता परीक्षा में जो स्थानीय निकाय शिक्षक जो शामिल हुए थे दोस्तों, उनको परीक्षा फल के प्रकाशन से संबंधित बैठक हुई और अपर मुख्य सचिव की अध्यक्षता में दोस्तों पाँच मार्च को बैठक संपन्न हुई थी दोस्तों। और उस बैठक से क्या कुछ निकल करके सामने आया वो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। कुल दो लाख इक्कीस हज़ार आवेदन हुए दोस्तों। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे सक्षमता परीक्षा जो हुआ था, एप्लीकेशन जो रिसीव्ड हुए थे टोटल वो दो लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पचपन हुए थे दोस्तों। और यहाँ पे देख लीजिए बारह सौ के आसपास जो शिक्षक हैं वो डुप्लीकेट पकड़े गए हैं। एक ही एक ही सर्टिफिकेट से दो तीन चार शिक्षक जो हैं वो अप्लाई किए थे और बारह सौ पाँच शिक्षक जो है वो पकड़े गए हैं। इन पे आगे क्या कुछ कार्रवाई होगी दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में विस्तार से देखेंगे। इससे पहले तो पहले मैं आपको बता दूं कि किरण पब्लिकेशंस के तरफ से दोस्तों एक बुक निकाली गई थी चैप्टर वाइज एनसीईआरटी एवं एससीईआरटी पे बेस्ड दोस्तों 5000 प्लस व्याख्या सहित यहाँ पे एमसीक्यू दिया गया था, जो कि आपके कक्षा तीन से लेकर के दसवां तक था दोस्तों। इससे बहुत से क्वेश्चन सक्षमता परीक्षा में आए भी और आगे होने वाले जो बिहार शिक्षा का एग्जाम है बीपीएससी टीआरई थ्री होने वाला है दोस्तों, उसमें भी इससे बहुत से क्वेश्चन आएंगे। बीपीएससी टीआरई वन और टू में भी किरण पब्लिकेशंस का जो बुक आया था दोस्तों, उससे काफ़ी प्रश्न आए हुए थे। बिहार एसएससी सीजीएल एवं इंटर के लिए भी काफ़ी उपयोगी है ये बुक, क्योंकि ये एनसीईआरटी पे आधारित बुक है दोस्तों। बिहार दरोगा, बिहार सिपाही एवं अन्य सभी प्रतियोगिता एवं अकादमी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ये उपयोगी है। आगे आने वाले समय में दोस्तों आपके पास प्रधान शिक्षक, प्रधानाध्यापक का एग्जाम होने वाला है, वहाँ पर भी जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे वो एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन होंगे। वहाँ पर भी काफ़ी ये उपयोगी साबित हो सकता है, क्योंकि यह एनसीईआरटी और एससीईआरटी के पुस्तकों से यहाँ पे प्रश्न हैं दोस्तों। यहाँ पे देख लीजिए, पर्यावरण अध्ययन, सामाजिक विज्ञान और विज्ञान से संबंधित प्रश्न हैं, जो विज्ञान का आपका कक्षा सिक्स से लेकर के टेन, सामाजिक विज्ञान का जो दोस्तों सिक्स से लेकर के टेन तक और पर्यावरण अध्ययन का कक्षा तीन से पाँच तक का सारा प्रश्न यहाँ पे एमसीक्यू के रूप में दिया गया है दोस्तों। तो ये काफ़ी फ्रूटफुल होगा आगे आने वाले जो एग्जाम्स हैं दोस्तों, चाहे वो बिहार एसएससी का हो और या बिहार शिक्षक का आपका बीपीएससी टीआरई थ्री का हो या बिहार सिपाही या बिहार दरोगा से संबंधित एवं अन्य एग्जाम्स के लिए हैं दोस्तों। तो हम लोग देखते हैं कि पाँच मार्च को अपर मुख्य सचिव माननीय के के पाठक सर की तरफ से दोस्तों उनकी अध्यक्षता में ये बैठक हुआ था और बैठक में ये देखिए ये निकल करके सामने आया कि दो लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पचपन जो शिक्षक हैं उन लोगों ने ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा था दोस्तों, और जिसका जिलावार विवरणी भी दिया गया है कि किस जिले से कितने शिक्षक इसमें शामिल हुए थे दोस्तों, ठीक है ना। ये जो एग्जाम्स थी वो छः मार्च दो हज़ार चौबीस को अपराह्न में समाप्त हो गई।
फिर यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे कुल 1205 ऐसे शिक्षक हैं दोस्तों, विवरण उपलब्ध कराया गया है जिनका B TET, C TET, S TET के रोल नंबर के अनुसार डुप्लीकेट हैं और इसकी विवरणी भी यहाँ पे अनुलग्नक टू में दिया गया है दोस्तों। जितने भी शिक्षक थे उन लोगों का देखिए थंब इम्प्रेशन और फेस रिकॉग्निशन भी लिया गया है। और देख लीजिए यहाँ पे जितने भी डिस्ट्रिक्ट में जो भी शिक्षक सक्षमता परीक्षा दिए हैं उन लोगों का थंब वेरिफिकेशन भी करवाया जा रहा है दोस्तों। तो ये कुल पाँच बारह सौ पाँच ऐसे शिक्षक अभ्यर्थी हैं जो कि B TET, C TET, S TET के रोल नंबर सबका सेम पाया जा रहा है और एक ही सर्टिफिकेट पे तीन चार पाँच शिक्षक जो हैं वो अब तक सेवाएँ देते आ रहे हैं दोस्तों। तो कहीं ना कहीं उसमें से एक ही डुप्ली, एक ही सर्टिफिकेट और एक ही व्यक्ति सही होगा, बाकी फर्जी होंगे और जल्द उनकी छटनी होगी, क्योंकि ये जो 1205 हैं इन सबों को दोस्तों फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। और यहाँ पे देख लीजिए कुछ महत्वपूर्ण डेट दिया गया है यहाँ पे कि परीक्षा एजेंसी द्वारा एस सी आर टी को उपयोग किए गए प्रश्न उपलब्ध कराना है आपका 7 मार्च 2024 तक। एस सी आर टी द्वारा परीक्षा एजेंसी को उत्तर कुंजी उपलब्ध करवाना है 10 मार्च 2024 शाम को 5 बजे तक दोस्तों। उत्तर कुंजी पर आपत्ति करने हेतु उत्तर कुंजी लाइव करना आपका 12 मार्च 2024 को 11 बजे तक दोस्तों, ठीक है। 11 बजे तक उत्तर कुंजी जो है वो आपको दे दिया जाएगा और किन्हीं को भी उसमें कोई आपत्ति होगा तो वो 12 मार्च को आपत्ति कर सकते हैं। आपत्ति करने का जो डेट होगा दोस्तों वो 14 मार्च 2024 12 बजे तक होगा, 12 से आपका स्टार्ट होगा। और आपत्तियों के निराकरण हेतु डेटा एस सी को उपलब्ध कराया जाएगा 15 मार्च 2024 को और त्रुटि रहित उत्तर कुंजी एस सी आर टी के द्वारा उपलब्ध कराना है 18 मार्च 2024 को। और परीक्षा एजेंसी द्वारा बोर्ड एजेंसी को परीक्षा फल उपलब्ध करवाया जाएगा 20 मार्च 2024 को। और बोर्ड द्वारा दोस्तों अंतिम परीक्षा फल का प्रकाशन आपका 23 मार्च 2024 को किया जाएगा। तो जो भी सक्षमता परीक्षा दिए हैं दोस्तों उनका जो रिजल्ट है वो 23 मार्च 2024 को प्रकाशित कर दिया जाएगा। साथ में आपका जिला का आवंटन भी होगा दोस्तों। तो इस तरह से ये जो बैठक थी वो उस बैठक में महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है। निदेशक माध्यमिक शिक्षा शिक्षा विभाग बिहार पटना की तरफ से दोस्तों ये लेटर जारी कर दिया गया है। देखिए दोस्तों ये एप्लीकेशन जो रिसीव है उसका यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है। ये अररिया डिस्ट्रिक्ट है, अरवल औरंगाबाद जितने भी आपके डिस्ट्रिक्ट है थर्टी एट डिस्ट्रिक्ट वो यहाँ पे दिया गया है। Applied based on CTET, CTET के आधार पे कितने यहाँ पे अप्लाई किए हैं, बीटेट के आधार पे कितने शिक्षक अप्लाई किए थे, applied based on S T T, S T T के आधार पे कितने यहाँ पे अप्लाई किए हैं, अप्लाइड बेस्ड ऑन दक्षता परीक्षा, जो दक्षता परीक्षा हुआ था उसके आधार पे कितने यहाँ पे आपके अप्लाई किए थे, बेस्ड ऑन अदर परीक्षा, दूसरे जो परीक्षा लिया गया था उस आधार पे कितने अप्लाई किए थे, और अप्लाइड बेस्ड ऑन मल्टीपल परीक्षा के आधार पे कितने यहाँ पे किए हैं दोस्तों। और यहाँ पे आपका टोटल अप्लाइड दिया हुआ है, तो आप सारा यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके ज़िले से कितने अभ्यर्थियों ने फॉर्म डाला था और जो टोटल फॉर्म जो हुआ है दोस्तों वो दो लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पचपन फॉर्म को डाला गया है, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए दो डुप्लीकेट कैंडिडेट्स हैं दोस्तों, और ये डुप्लीकेट कैंडिडेट किस ज़िले से कितने हैं तो यहाँ पे आपको स्पष्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अररिया ज़िला है, तो अररिया से यहाँ पे देख लीजिए टेट रोल नंबर के आधार पे चौदह गो चौदह यहाँ पे हैं। उसके बाद same TET roll number same candidate different school में, अलग अलग स्कूल में दोस्तों सेम के और कैंडिडेट्स हैं, उन लोगों का टीटी का जो रोल नंबर है वो सेम ही है। तो ऐसे बाईस कैंडिडेट्स हैं, same TT roll number different candidate different school, यहाँ पे देख लीजिए तो दो लोग हैं। तो टोटल आपके अररिया में अड़तीस कैंडिडेट्स जो हैं वो डुप्लीकेट पाए गए हैं। उसी तरह अरवल में तीस है, औरंगाबाद में चौबीस है, बांका में बावन है और टोटल इसकी जो संख्या है दोस्तों वो आपका अड़तीसों जिला मिला करके बारह सौ पाँच कैंडिडेट्स जो हैं वो डुप्लीकेट पाए गए हैं। और इन सबों का इन सबों को दोस्तों फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। अब यदि सबका जो टीईटी का या बीटेट का स्टेट का जो भी रोल नंबर है दोस्तों, यदि चार चार कैंडिडेट्स सेम सर्टिफिकेट का यूज कर रहे हैं, सेम रोल नंबर है, तो कहीं ना कहीं आप भी समझ सकते हैं कि उसमें से एक ही टीचर होंगे जो कि जेन्युइन होंगे और बाकी जो तीन होंगे दोस्तों वो फर्जी होंगे, एक ही सर्टिफिकेट पे वो अपनी सेवाएं देते आ रहे हैं। लेकिन अब उनका बचना आसान नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि विभाग की तरफ से ये सूची जारी कर दी गई है और दो लाख इक्कीस हज़ार शिक्षकों ने आवेदन किया था, उससे ये संख्याएं निकल करके आई है। और अभी जो बचे हुए शिक्षक हैं वो आने वाले दूसरी जो सक्षमता परीक्षा होगी दोस्तों उसमें वो आवेदन देंगे और उसके बाद फिर वो भी पकड़े जाएंगे। तो विभाग के नज़र से अब बचना बहुत ही मुश्किल है। जो भी टीचर्स हैं जो फर्जी किए हैं वो उनका बचना बहुत मुश्किल पड़ता है दोस्तों। तो बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। आप SUN 7H के साथ बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।